जॉइन आर टेलीग्राम चैनल फॉर फ्री बिनिंग टीम्स, फ्री गिवबेज, एक्साइटिंग ओफर्स और लास्ट मोमंट अपडेट्स, टेलीग्राम चैनल जॉइनिंग लिंक इस इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो कि मैं आपको आगे इस वीडियो में शो करने वाला हूं तो उनसे भी आपको बहुत हेल्प मिल जाए अच्छा दोस्तो इस मेच के लिए तो चलो ठीक है आप ये वीडियो देख लोगे ग्रेंड लिग की टीम्स भी बना लोगे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आगे का क्या सीन है आगे भी यार बहुत सारे मेच आने वाल है तो दोस्तों अगर आपको आगे भी हमारी ग्रेंड लिग की टीम्स का टिप्स का साधी सास्त मोल लिग की टीम्स का गिववेज वगेरा का एसे ही फ्री में फायदा उठाते रहना है तो देखो यार एक छोटा सा काम है ज तक आपकी बेनिंग होती रहेगी ठीक है तो आपको ये काम जरूर से कर लें लाखो लोगों ने दोस्तों आपके बरोचा दिखाया है क्योंकि मैं उनका प्रोफिट करवा रहा हूँ थेर दोस्तों बात करें यार इसमेज की तो ये इसकी जेनरल इन्फोरमेशन है ये तो आपको पताई होगी अचा दोस्तों वीडियो में अगर इस पहले में आपसे एक बात और बोलना चाहूँगा देखो यार आपको भी पता है ताली कभी एकाज से निवस्ती मैं आप लोगों के लिए अपनी स्मोल लीग की टीम ला रहा हूँ ठीक है गिववेज वगेरा हम करते रहते हैं और आपका प्रोफिट करवाने की पूरी कोशिस में लगा रहता हूँ तो यार अगर आप थोड़ा सा सपोर्ट दिखाऊगे तो हमें भी मोटिवेशन मिलता है आप लोगों के लिए एसे ही वीडियो जो टीम लाते रहने के लिए आपको कुछ भी नहीं करन ठीक है बात करने दोस्तों देखो प्लेंग 11 के बारे में तो प्लेंग 11 वो ही बात है यार पूरे 11 खिलाडियों के उपर आपको नजर मानने के जुरुवत नहीं है क्योंकि पूरे 11 खिलाडियों आपको ग्रेंड लिक नहीं जीताने वाले है ठीक है कुछ प्लेयर जिनके उपर मैंने स्टार लगा रहा है उनके उपर एक बार नजर माड़ लेते हैं सब्सक्राइब तो दोस्तों रोज़ेर्श के अंदर पोटेंशियल है ज्यादा और कभी भी अच्छी पर्फूमेंस करके दे सकते हैं जैसे कि दोस्तों सब्सक्राइब अगर हम बात करें रोज़ आपको बताया कि अभी तक ऐसी आप में दो मेंच हो चुके हैं और दोनों ही मेंच में अच्छी पर्फूमेंस नहीं किया लेकिन यारोज़ शर्मा के अंदर ऐसा थोड़ी है कि पोटेंशियल नहीं रोज़ शर्मा एक ओपनर है काफी अच्छी पारी भी खेल सकते हैं ठाइन में ठीक हैं तो definitely हम इन्हें अपनी grand league के teams में ट्राय करेंगे कियो कि starting के 2 match में इन्होंने performance नहीं किया है इनके selection percent हो कम रहने वाल है वहीं अगर दोस्तों में बात गुल्यारोज की तो के लराौल का भी cmc नहीं हिनोंने भी starting के 2 match में अच्छा performance नहीं इसा प्याबर आप 10-11 टीम बनाते हो तो 2-3 टीम में तो कम से काम आपके पास केल राउल हो नहीं चीए ठीक है उसके लाँ दोस्तों अगर मैं बात रूँ अक्षार पटेल की तो आपको पता है रविंद्र जड़ेजा जो है रूल आउट हो चुके है तो अक्षार पटेल उनको रूल आउ ओभाई का मैदान है जहां पर मेग होगा वाँ पर स्टार्ट्सिक में जो फास्ट वौलर है उनको सबस्क्रेश चाहीएं इसका मतलब कीटीपिश्र, अभी तक मेरे पास नहीं है और और साथी साथ घूस्तों मैं आपको एक चीज और बता दूं आगे इस वीडियो में में आपको जो भी teams दिखाने वाला हूँ ना, वो अपनी final team भी नहीं है, क्योंकि यार अभी तक final pitch report अपने पास आई नहीं है, वो तोस के time पे आएगी, final planning लिए अपने पास आई नहीं है, वो भी तोस के time पे आईगी, ठीक है, तो अपनी जो भी team मैं आपको दिखाने वाला हूँ, उनमें changes हो सकते हैं, उनमें update हो सकते हैं, ठीक हैं, और जो भी update होंगे, वो मैं आपके साथ अपने telegram channel पर share करूँगा, तो सबसे जरूरी बात, जिस भी भाई ने अभी तक हमारा telegram channel जोई नहीं किया है, फटाफर से जाके telegram channel जोईन करो, ठीक है, जोईन कैसे करोगे, telegram channel के joining link मैं आपको नीचे description और comment box में दे रहा हूँ, उस link पे click करोगे, दो-तीन जोड़ना है, अभी जाकर जोड़ना है, अभी जाकर जोड़ना है, या फिर इस video को खतम करने के बात जोड़ना चाहो, बाद में जोड़ना, link आपको नीचे description और comment box में मिलेगी, बात करें दोस्तों पाकिस्तान के best power hitter है पाकिस्तान के, ठीक है, पिसले match में इन्होंने अच्छी पारी खेली, लेकिन एक बात ध्यान रखना, इंडिया के against इन्होंने सिर्फ दो run बनाए थे, जो इंडिया और पाकिस्तान का match हुआ था, एक अफते पहले उसमें सिर्फ दो run बनाए थे, और struggle कर रहे थे, तो ध्यान रखना, इनके जो selection percent वो कम रहेंगे, लेकिन ये बंदा अगर form में आ गया, तो बहुत अच्छी performance कर सकता है, इसलिए मैंने इनके उपर star लगाए है, इनको भी आपको अपनी grand league की कुछ teams में try करता है, ठीक है, उसके लाव दोस्तों आशिफ अली, इन्होंने एक star लगाया है, इसका मतलब की ज्यादा importance नहीं देनी है, उसके नीचे दोस्तों हरीश रोफ का नाम आ चाता है, जिन्होंने पिसले दो मेंट में कोई खास performance नहीं किया, लेकिन हरीश रोफ भी एक तरीक से है, पाकिस्तान के one of the most important bowler है, तो इनको भी हम कुछ अपनी grand league की नहीं किया है, तो download कर सकते हो, इसकी download link भी आपको नीचे description और comment box में मिल जाएगी, इस application पर special क्या है, कि भाई अभी आपर competition बहुत कम है, इसलिए यहाँ पर जीतना आचान है, साथ साथ दोस्तों आप उस link से download करोगे जो मैंने आपको नीचे description में दे रखी है, तो आपको 200 रुपए extra मिल जाएगे, sign up bonus आपको मिल जाएगा, साथ साथ जाथ आपको जब वहाँ पर अपना first time deposit करोगे, तो आपको 1500 रुपा होर मिल जाएगे, और वो bonus में नहीं मिलेंगे, वो आपको real cash मिलेगा, उसका आप मन में चाहे उस तरीके से upio करो, और साथ जाथ दोस्तों एक benefit और मैं आपको गिनाता हूँ, वहाँ पर आप जब खेलने जाओगे, उस link से download करके, तो आपका जो पहला match होगा, उसमें जो पहला contest होगा वो free entry का होगा, तो उसका भी आपको फायदा उठा लेना, ठीक है, fantasy code को दोस्तों आपको download कर लेना, इसकी download link आपको नीचे description औ comment box में मिल रहेगी, आपर game भी है, तो उनका भी आप आराम से मजा ले सकते हो, ठीक है, और दोस्तों अब हम बात करते हैं, देखो, हमारी team number one की, तो combination number one देखलो मैंने किस हिसाब से बनाया है, सबसे पहले तो आप मेरी strategy देखो, यह combination बनाने की, ठीक है, मैंने strategy की है, कि minor changes, minor changes मेरा मतलब है, कि मैंने small league की team बनाई, उसमें minor changes किया, मतलब कि एक दो कोई player हटा दिये, कोई risk की player ले लिए, कुछ ऐसा changes किया, और यह वाला combination बन गया, एक बार combination को ध्यान से देखो, फिर मैं आपको बदाता हूँ, इसका क्या मतलब है, ठीक है, सबसे पहले तो देखो, जो मेरी team में नहीं है, यहां से फकर जमान भी मेरी team में नहीं है, ठीक है, उसके अलावा मैंने अपने team में रखा किसे है, कुछ दिल साथ जो कि एक risky player है, मैंने इनको अपने team में रख लिया है, मुमन नवाज को मैंने अपने team में रखा हुआ है, उसके अलावा जो है सारे प्लेयर ठीक ठाके कोई दिक्कत नहीं है अब मेरे को एक बात बता हूँ यहां से मैंने एक तो सबसे मेन चीज तो केल राहूल जो कि इंडिया की ओपनर है उनको डोप किया है क्योंकि पिसके दो मेच से वो श्ट्रगल करे दें तो यह मानते भी कि भाई इस मेच में भी क्या अपने टीम में रख लिया ठीक है तो यह अपना बन जाता है पहला कोंबिनेशन और वहीं दोस्तों में बात कूँ यह की वन विथ रोहिश शर्मा तो आपको क्या करना है मैंने अभी डुख किया है केल रहूल को आपको केल रहूल को पिक कर लेना है और रोहिश शर्मा को से आपको कितने दो या इा तीन टीम हमेशा के Term बनानी है कैसे बनाऊंगे गयारा प्रेट की किय कि यह के बाद आपने क्या किय कर लिए के hört नूर वाइस के इसके बाद गयाइस प्रेट कियfeit इससे करकर आपको रोटेट करकरकर एक कौपिनेंशंसे दो तीन टीम बनानी है और मैं जितने भी combination आगी दिखाने वाला हूँ सबसे आपको captain wise captain rotate करकर करके 2-3 team बनानी है ठीक है तो यह हो गया अपना दोस्तो combination number 1 combination number 2 की अगर हम बात करें तो इसमें मैंने क्या माना है सबसे पहले तो strategy चेक करो कि strategy मैंने क्या मानी है ठीक है वे से सोचके grand league की team बनानी होती है grand league की teams दोस्तों कभी भी हलके में नहीं बनते ठीक है आपका पूरा दिमाग उसमें लग जाता है हम भी ये grand league के combination बनाते हैं तो हमारा भाई पूरा दिमाग उपर से लेकिन नीचे तक बोल जाता है लेकिन फिर भी यार आप लोगों को result मिलते तो हमें भी अच्छा लगता है बाद में एसा लगता कि हाँ इतना दिमाग लगा है लेकिन वर्थ ही अब दोस्तों देखो आपको क्या करना हो था कि एक strategy सोची उसके साब से team बनाई टीम जो बना रहे हो उसमें जो 11 प्लेयर आप रख रहे हो एक एक प्लेयर आपके पास एक region होना चीए कि मैंने इससे ही क्यों रखा इसके अलाबा उसको क्यों नी रखा ठीक है वो आपके पास region होना चीए जिस दिन आपके पास वो region हो आगया वो grand league की team आपके अच्छी है हमारे हर एक combination में एक प्लेयर आपको तुक्केगा नी दिखेगा ठीक है जैसे इसमें देखो मैंने माना है कि इंडिया के opener जल्दी आउट हो गए जो सकता है दिनेश कार्ति की betting आ जाए इस बार ठीक है दिनाश कार्ति की पिसले दो मेंच से बेटिंग आ नी रही है बाकि इस बार आ सकती है तो मैंने अपने team में रख लिया क्या पता पाकिस्तान गे बोलर्स का डंका बजा देने है ठीक है उसके अलावाद नंबर 3 पर बेटिंग करने वाले विराट को ली नंबर 4 पर बेटिंग करने वाले सुर्यों कुमार याद हूँ और नंबर 5 पर बेटिंग करने वाले हार्दिक पांड्या ठीक है अब यार बात यह है कि नंबर 6 तक अगर दिनेश कार्ति की बेटिंग आ यह मतलब कि starting के दो विकेट तो गिरे जुग रहे लेकिन middle overs में भी विकेट गिर रहे है और middle overs में विकेट लेने के लिए मैंने आप शद्दाप खान रखा हूँ है जो की काफी अच्छी बोलिंग कर रहा है पिसले में च्यार विकेट लिये थे ठीक है तो इनको मैंने अपनी के combination में वो भी कर रहा है ठीक है इसी combination में दोस्तो captain और vice captain के में बात करूँ तो उन दोनों को तो मैंने drop कर दिया केल रहा हूँ रोशेर मां उसके बाद मैंने माना कि यह अच्छी performance करेंगे तो व्राट कोली सूरिया कुमार यादव दोनों के दोनों आपके लिए अच्छे captain wise captain choice है hardik pandya betting plus bowling से phone दे सकते हैं यह आपके लिए captain wise captain के अच्छे choice है और उसके अलावा अगर आप जाना चाहो तो इन तीनों में से देख लेना किसी एक को पकड़ लो जैसे कि मानलो मुमत रिजवान को पकड़ लिया तो यह आपके लिए captain wise captain के अच्छे choice है ठीक है तो मैं मैंने माना कि Baba Razaam जो है इस match में भी जल्दी out हो गए पिसले 2 match से जल्दी out होई रहे है जरूरी नहीं कि इस match में perform करें करें ठीक है इस match में भी जल्दी out हो सकता है तो मैंने इस बार Baba Razaam को अपने team से रोप कर दिया अब Baba Razaam के भी दोस्तों इस match में selection percent काफी अच्छी र यहां से मैंने बाबरेजां इन तो में आपने टीम չोने चिर दिया मोहां वह मतल麼 144 ब्यूंग करेंगे में आपने टीम में रखेल ओीन को भी मैंने अप्रेटीब में रखा हुआ है और यहां से आप देखो रोई शर्मा को इस बार मैंने उठा लिया सूर्य कुमार याद हुगी है विराट कोली भी है यहां से केल राहूल अभी भी ड्रोपन है और केल राहूल का विकेट लेने के लिए मेरे पास नसीम शाह है और क राहूल को मैंने आगे वाली टीम्स में ट्राई किया हुआ है चिंता मत्रो ठीक है तो यह करके मैंने कुछ कॉम्बिनेशन नबर 3 बना दिया इसमें दोस्तों केप्टन और वाइस केप्टन की अगर में बात करू तो मैंने माना है कि बाबर रजाम जल्दी आउट हुए है मोमंत रिज्वान है तो मुमंत रिज्वान आपके लिए केप्टन-वाइस केप्टन रिचेए चोयस है अगर आपको थोड़ा रिस्तले ना हो तो एक टीम में फकर जमान को वाइस केप्टन त्राई कर लेना उसके अलाब के हमनें क्यों आपके पास है याज है तो आपको करना है इस combination से भी वह ही दो तीन टीम बनानी है जैसे कि मालनों Captain, Vice Captain उसके बाद वापस यह 11 प्लेट स्लेट की है 11 के 11 सेम करना चाहूं सेम कर सकते हो एक आदा चेंज अपनी तरफ से करना चाहूं वो कर सकते हो ठीक है बाकि इसमें दूसरी टीम में आपने क्या किया मालनों क इसे Vice Captain बना दिया, पोली को Captain बना दिया ठीक है तो इसे करकर के इस combination से भी आपको तीन टीम कम जखम बना लेनी है उसके बाद दोस्तों हम next combination की बात करेंगे लेकिन उससे पहले में आपको एक application के बारे में बता देता हूं प्रोबो ठीक है इसके बारे में मैं आपको पहले की नहीं जीतेगा, प्लेंग के लिए उनमें ये आएगा की नहीं आएगा, पहले दो और में विकेट गिरेगा की नहीं गिरेगा, मतलब कि बहुत सारे स्वाल है जिनमें आप अपना opinion दे सकते हो और पैसे कमाद सकते हो, ठीक है तो प्रोबो की download लिंक भी दोस्तों आपको ठीक है, उसके लावर रोश शर्मा जल्दी आउट हुए है, विराट कोली नमबर तीन पर आगए, सुर्यो कुमारियादू नमबर चार पर आगए, हार्दी कमादय नमबर पांस पर बेटिंग करनें, उसके लावर दोस्तों अक्षर पटेल, जो से कि मानलो इनकी फॉर्म अच्छी है, तो इनको प्रमोट भी तो कर सकते हैं, इंडिया पाकिस्तान का जो पहला मेच हुआ था, उसमें आपको याद होगा कि रविंद्र जड़िजा को प्रमोट कर दिया गया था, नमबर चार पर बेटिंग करनें बेज दिया था, इस बार भी ऐसा हो सकता है कि इलो भई मेरे पास पाकिस्तान का बोलर है, उसके अलावा आप यहाँ पर देखूँ, मैंने बाबर अजाम और मोहमत रिजवान दोनों को रखा हुआ है, फकर जमान वगिरा मतलब डाउन दी ओर केशी को नहीं रखा है, यानि कि ये दोनों मानलों की अच्छी परफूमें मेडियल ओडर में डालते हैं, तो ये सब हो गए मेरे पास, इसमें दोस्तों ये वाइस केपरन आप देख लो, कहार राहूल, इनको आप एक टीम में वाइस केपरन ट्राई कर सकते हो, अभी तक हमने ट्राई निकिया इनको कर सकते हो, छीग है, उसके अलावा आप देख ल यानि कि दोनों टीम्स के जो टोप थ्री हैं उन्होंने अच्छी परफॉमेंस की अब सबसे पहली बात मेरी ये सुनों कि दोनों टीम्स के टोप थ्री परफॉमेंस कर रहे हैं यानि कि बेटिंग फ्रेंडली माहुल रहेगा ठीक है टोप थ्री दोनों टीम्स के तभी परफ कि यहां से मुहमत नबाज रख लिए आप जाओ तो शिदाब खान रख सकते हो और नीचे से भूवी है अर्शेदीप सिंग है और नशीमसा है आप चेंजेज क्या कर सकते हो इसमें हरी श्रोफ ट्राई कर सकते हो या फिर यूजवेंदर चाहल ट्राई कर सकते हो ठीक है तो कुछ आप चेंजेज कर सकते हो加शन से म ऑइस कर सकते हो जबह मने माना है कि दोनों टीम के टोप 3 कार रहे है तो इनमें के यहां से मो बनाना है ज्यादा आपको डीप में जाने की जरूत है दो कैबरें बना लो उसके बाद दोस्तों आगर मैं बात कुँ अपने combination number 6 की तो वो देखो मैंने किसी साब से रखा है मैंने माना है कि मुहमत रिजवान इस बार जल्दी out हो गए मुहमत रिजवान को मैंने अभी तक अपने हर एक combination में रखा और इस combination से कर दिया drop अब of course ये वाला combination रिस्की हो जाता है क्योंकि मुहमत रिजवान पिसले दोनों में अच्छी performance की है लेकिन यार वही बात ना ग्रेंड लीगा तो रिस्क है और रिस्क लेना पड़ेगा तो मुहमत रिजवान को मैंने अपनी टीम से drop कर दिया मुहमत रिजवान को drop किया तो कोई एक cricket QA पर मैर को उठाना पड़ेगा तो दिनेश कार्ति को अपनी टीम में उठा लिया उसके अलाबा बाकी सारे प्लेर आप देख लो अपने इस आपसे देखो मुहमत रिजवान गए है मतलब कि पावर प्ले में कोई गया है पावर प्ले का बोलर मेर को जी है तो भूमनेश्वर कुमार को मैंने अपने टीम में रख लिया अर्शी दिप सिंग को मैंने इस combination drop कर दिया क्योंकि एक चीज अगर आपने notice की हो इंडिया-Hongkong वाले match में अर्शी दिप सिंग अपनी line और length से बहुत वटक रहे थे ठीक है उतनी अच्छी line और length पे bowling कर नहीं पा रहे थे है तो अगर मान लोगी उनकी form बिगड चुकी है तो फिर ये वाली team आप क्यों पर आजाईगी यहाँ पर मैंने अर्शी दिप सिंग को drop करके यूजवेंदर चाहल को अपनी team में रखा हुआ है बाकी दोस्तों सारे player आप देखलो मैंने थोड़ा बहुत risk लेके बाकी के player select किया है जैसे कि यहाँ से इस बार केयल रहूल और विरार्ट कोली में ने रखिया है मान लिया कि इन दोनों के अंदर अच्छी partnership चल गई और यहाँ से रोई शर्मा और सूर्य कुमार यादव जो की बड़े player उनको drop कर दिया ठीक है अब वो यार थोड़ा बहुत risk लेना पड़ेगा ना हर एक team में जैसे यहाँ से मोमत इरिजवान के साथ risk ले लिया तो थोड़ा mix-up मेरे पास बन गया बाकी दोस्तों यह अपना combination number 6 है इसमें captain और vice captain की अगर में बात करूँ तो आप यहाँ से बाबार इजाम के साथ जा सकते हो मेरे माना की मोमत इरिजवान फैल हुए फकर जमान नहीं हुए तो इनको आप captain vice captain ट्राइ कर सकते हो तो वो ही captain vice captain rotate करके 2-3 team आपको इस combination से बनानी है combination number 7 की दोस्तों अगर में बात करूँ तो मैंने इस combination से भी अर्षेदीप सिंग को drop किया हुए अर्षेदीप मान लिया कि complete fail हो गए तो बोलर यह ही है मेरे पास जो कि 4 पिसले combination में थे लेकिन इस बार एक Indian बोलर मेंने बढ़ा दिया है एक अक्षार पटेल को अपनी टीम में रख लिया है जो कि betting और bowling के साथ मेरे को point दे सकते हैं याँस मैंने दिनेश कार्ति को drop कर दिया है मुहमत रिजवान को वापस उठा लिया है दो इंटिया के जो opener हैं जो कि अभी अच्छी performance नहीं कर पारे हैं वो drop हो गए और विराट पोली और सूरिया को मारे यादों के बीच में काफी अच्छी partnership बिल्ड हो गई ठीक है तो ये करके मैंने वाला combination बना लिया है याज हार्दिक पांटा जो की betting और bowling के साथ मेरे को पॉंट दे सकते हैं वो वाला कर लिया है दोनों opener का wicket लेने के लिए मेरे पास है पाकिस्तान के power play के bowlers भी है तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है captain और vice captain दोस्तों इसमें जब मैंने माना है कि इन दोनों के अंदर partnership build हो जाएगी तो ये दोनों आप कर सकते हो उसके लावा मुमत रिज्वान आपके पास अच्छे captain vice captain choices हाई है और हर्दिक पांटा जो betting plus bowling के साथ पहुंट दे सकते हैं आपके लिए captain vice captain choice है ठीक है वही बात रोटेट करो और दो तीन टीम आप इस combination से भी बना लो और दोस्तों अपना जो last combination है इसमें मैंने मान लिए कि भाई आखिरकार विराट कोली भी fail होई ठीक है पिक करना चाहो तो लएक सकते हो मान लोगी फकर जमान या फिर बाबार रजाम को अपने टीम से डॉप करके ठीक है उसके अलावा यहां से आप देख लो के एल राउल का विकेट लेने के लिए मेरे पास नसीम शाह है और मान लोगी विराट को ली है तो उनका विकेट भी ले सकते हैं मौमन नवाज जो की काफी अची बोलिंग करते हैं और उनका पहले भी विकेट ले चुके हैं ठीक है तो मैंने उनको डोग कर दिया है इस बार चहल और अर्शदीब सिंग को अपने टीम में रख लिया है और यह वाला कॉमिनेशन मेरा तयार है थो इनमें आप केटन वाइस केटन डोटेट करके इस कबिनेशन से भी अपनीटिन टीम बना सकते हो तो दोस्तों मैंने आपको टोतल आठ मेंटिते बना दिया है कर लेना वीडियो अल्मोस्ट खता में टेलिक्राम चैनल की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्चेन और कॉमेंट बॉक्स में मिल जाएगी इस वीडियो के लिए स्क्रिप्च इतना ही दोस्तों मैं मिलता हूं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए अलविदा अपना कि अधने आन्रु के लुक्यों